Hello friends, welcome back to my YouTube channel my tiny world Mausami. Hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज के इस रेसिपी वीडियो में मैं आप लोगों के साथ मैंगो की एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ stuffed mango malai roll kulfi की रेसिपी, जिसे बनाना तो है बहुत ही आसान और खाने में इसका टेस्ट ज़बरदस्त है। तो चलिए फटाफट से हम आज की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो stuffed mango malai roll kulfi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने इस तरह से दो बड़े साइज़ के आम ले लिए हैं। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे 500 मिलीलीटर फुल फैट क्रीम दूध ले लिया है। सबसे पहले एक बड़े से बर्तन में हम दूध निकाल लेंगे और यहाँ पर मैंने ले लिया है 200 ग्राम मिल्क पाउडर। अब हम मिल्क पाउडर और दूध को बहुत ही अच्छे से मिक्स करके मिल्क पाउडर और दूध का एक गाढ़ा गाढ़ा सा घोल बना करके रेडी कर लेंगे। अब हमने मिल्क पाउडर और दूध को मिक्स करके जो घोल बनाया है इसे भी हम दूध में ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम दूध में उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक दूध में उबाल आ रहा है, इधर मैंने ले लिया है आम। आम को मैं इस तरह से कट कर ले रही हूँ। इसके बाद हम इस तरह से एक चाकू लेंगे और चाकू को धीरे धीरे से चारों तरफ से आम के अंदर इस तरह से घुसाते हुए आम में हमें बहुत ही अच्छे से छेद कर लेना है ताकि आम का जो गुठली है ये आसानी से बाहर निकल जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बहुत ही अच्छे से चाकू से छेद कर लिया और ये देखिए कितनी आसानी से आम का जो गुठली है ये बाहर आ गया। तो इसी तरह से हम दूसरे आम को भी रेडी कर लेंगे। तो एक एक करके मैंने यहाँ पे सेम प्रोसेस से दोनों आम को रेडी कर लिया है और इधर दूध में भी उबाल आ चुका है। तो अब हम दूध में ऐड करेंगे चीनी। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ 200 ग्राम चीनी। आप चीनी आपको जितना मीठा खाना पसंद है आप उसके अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा। सेकेंड, आपका आम कितना मीठा है इस बात को ध्यान में रखते हुए आप चीनी ऐड कीजिएगा। अब हम इसे कंटिन्यू हिलाते हुए धीमी आंच पर तब तक पकाएंगे जब तक कि दूध आधा से भी कम ना हो जाए और ये एकदम गाढ़ा रबड़ीदार ना हो जाए। कंटिन्यू 10 से 12 मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, अब दूध जो है क्वांटिटी में बहुत ही कम हो चुका है और ये गाढ़ा रबड़ीदार मलाईदार बन चुका है। दूध में अब रबड़ी जमना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन अभी भी दूध पतला है तो हम इसे 3 से 4 मिनट तक और इस तरह से कंटिन्यू हिलाते हुए पकाएंगे। तो 3 से 4 मिनट हो चुका है फ्रेंड्स, लगातार चलाते हुए पकाते हुए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है एग्जैक्ट कंसिस्टेंसी। तो इस स्टेज में मैंने गैस के फ्लेम को कर दिया है ऑफ। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इलायची पाउडर, अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ और अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दे रही हूँ, क्योंकि ठंडा होने के बाद हमारा जो स्टफिंग है ये थोड़ा सा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा।
तो आधे घंटे के बाद ये देखिए फ्रेंड्स, स्टफिंग बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है और ये कितना गाढ़ा हो चुका है। तो अब इस तरह से हम एक एक करके आम लेंगे और आम के अंदर इस तरह से स्टफिंग को बहुत ही अच्छे से हमें फील कर देना है ताकि स्टफिंग आम के अंदर तक जा सके। अब आम का जो ऊपरी हिस्सा हमने काट करके रखा था उससे हम आम को बहुत ही अच्छे से कवर कर देंगे। इसके बाद एक कटोरी लेंगे और इस तरह से आम को अच्छे से रख देंगे ताकि हमारा आम गिर ना जाए और स्टफिंग हमारा आम से बाहर ना निकल जाए। अब सेम प्रोसेस से हम दूसरे आम को भी रेडी कर लेंगे। स्टफिंग को हमें बहुत ही अच्छे से फील कर देना है और अगर ज़रूरत पड़े तो, तो हल्के हाथों से दबा दबा के आप इस तरह से स्टफिंग को अच्छे से सेट कर लीजिएगा। एक एक करके मैंने यहाँ पे दोनों आम को रेडी कर लिया है। अब मैं आम को रात भर के लिए ऐसे ही फ्रीज़र में रख करके छोड़ दूँगी। आप चाहें तो 10 से 12 घंटे भी आम को फ्रीज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग ये देखिए फ्रेंड्स, ये है आम का फाइनल लुक। आम बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। मैं आपको इस तरह से एक आम लेकर के दिखा देती हूँ। ये देखिए स्टफिंग कितने अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम आम को छील लेंगे। अब हम आम को इस तरह से गोल गोल से राउंड राउंड से शेप में कट कर लेंगे। और इसके बाद मैं इसे गार्निश कर रही हूँ थोड़े से रोज़ पेटल्स से। आप चाहें तो इसे अपने मन पसंदीदा ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरी आज की ये recipe stuffed mango malai roll kulfi बन कर के रेडी है। अगर आप सबको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरे आने वाले हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सब तक पहुंचता रहे। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और अपने सुझाव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको मेरी आज की ये recipe stuffed mango malai roll kulfi कैसी लगी। जल्द ही मिलते हैं एक नए मज़ेदार डिलीशियस माउथ वाटरिंग रेसिपी के साथ। Till then take care and bye bye, and of course thanks for giving your precious time to watch my video. Bye bye.